नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Prabha. मेरे चैनल recipes with Prabha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाते हैं ड्राई चने। आप इसको अष्टमी में भी बनाकर खा सकते हो और किसी टाइम भी बनाकर खा सकते हो। तो चलिए हम recipe शुरू कर लेते हैं। हमने यहाँ पर एक कटोरी चना लिया है, इसको हमने भिगो के रख दिया है चार से पाँच घंटे। पानी हमने इसका निकाल दिया है, हमने इस कटोरी से लिया है। अभी हम इसको कुकर में डाल देते हैं और इसी कटोरी से हम दो कटोरी इसमें पानी ऐड करेंगे। तो ज़्यादा पानी हमें ऐड नहीं करना है इसमें। अभी हम इसमें नमक डाल देते हैं आधा चम्मच, और आधा चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो ये छोटी चम्मच से लिया है, आधा चम्मच हम इसमें घी ऐड कर देंगे और कुकर का ढक्कन बंद कर लेते हैं। चार से पाँच सीटी लगानी है हमें इसको। अभी हम एक फ्राई पैन लेते हैं, उस पर हम दो चम्मच धनिया डाल देते हैं। अभी हम इसमें जीरा ऐड कर देंगे एक चम्मच और इसको गैस में रख के हमें ड्राई रोस्ट करना है। बहुत अच्छी खुशबू आ जाए तब तक हमें इसे ड्राई रोस्ट कर लेना है। तो ये देखिए चटकने लग गए हैं ये। तो आप इनको ड्राई रोस्ट करके ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। तो अभी हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको हम निकाल के पीस लेते हैं। तो ये देखिए हमने इसको पीस के तैयार कर लिया है। हरी मिर्च ली है और अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको भी पीस लेते हैं। और ये दो टमाटर हैं, ये देखिए हमने इन दोनों को पीस के तैयार कर लिया है। ये देखिए चने चेक करते हैं तो चने हमारे अच्छे से पक चुके हैं। हल्का सा पानी बचा है इसमें, ज़्यादा नहीं बचा है। ये देखिए ये पक चुके हैं ये। अभी हम मसाला तैयार करते हैं। तो कढ़ाई में हम दो चम्मच घी डालेंगे, घी का ही इस्तेमाल करें। और आधा चम्मच से कम हम इसमें जीरा ऐड कर देंगे और एक तेज पत्ता। इनको भून लेते हैं। अभी हम इसमें ये जो हमने अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था इसको डाल देते हैं और इसको भून लेंगे हम। अभी हम इसमें ये टमाटर की प्योरी ऐड कर देते हैं और इसको मिक्स करके इसको भी भून लेते हैं। तो ये तैयार हो चुका है। अभी हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। एक चम्मच हम इसमें छोटी चम्मच से हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च और उसमें थोड़ी तीखी मिर्च है। और ये हमने मसाला तैयार किया था धनिया और जीरा, तो इसको डाल देते हैं। तो ये जो धनिया और जीरा डाल रखा है इसको डालने के बजाय आपको इसमें गरम मसाले डालने की भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और जो ये चने का पानी बचा था तो वही पानी लिया है हमने सूप, इसको डाल देते हैं इसमें। थोड़ा सा और ऐड करेंगे हम इसमें। और ये देखिए मसाला हमारा तैयार हो चुका है, ऑयल रिलीज हो चुका है इसमें से घी अच्छे से। अभी हम ये चना डाल देते हैं इसमें।
तो पूरा चना हमने इसमें डाल दिया है। इसको हम मिक्स कर लेंगे पूरी तरह। तो हमें इसको चम्मच से मिक्स करना है। तो ये बहुत ही टेस्टी चने बन के तैयार होंगे। इसमें गरम मसाला डालने की भी हमको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो आप और जीरा और धनिया ड्राई रोस्ट करके डालें उसको पीस के, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो इनको आप कभी भी बनाकर खा सकते हो। अभी हम इसमें नमक ऐड कर देते हैं एक चम्मच। नमक हमने पहले भी ऐड किया था और नमक को भी मिक्स कर लेते हैं। तैयार हो चुके हैं। अभी हम इसमें अच्छे से पहले इसको मिक्स कर लेते हैं और हरा धनिया डाल देते हैं। ये बहुत सारा हमने हरा धनिया लिया है। आप चाहो तो इसको पीस के भी ऐड कर सकते हो पहले ही। तो मैंने इसमें पीसा नहीं है ये। और इसको मिक्स कर लेते हैं पूरी तरह। तो हमने इसको मिक्स कर लिया है। अभी हम इसमें एक चम्मच घी ऐड कर देते हैं। तो आप घी ज़रूर डालें। घी से आपके चने बिल्कुल नहीं सूखेंगे। आप इसको कितने देर तक भी रख सकते हो तो बिल्कुल नहीं सूखेंगे। तो ये देखिए, चने हमारे एकदम तैयार हो चुके हैं। आप इनको कभी भी बनाकर खा सकते हो। तो तैयार है। ये देखिए, अगर आपको ये recipe पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट ज़रूर करना। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो तैयार हो चुके हैं हमारे चने, काले चने। तो आप इनको बनाकर खाइए या अष्टमी में प्रसाद के रूप में बना सकते हैं। तो आप इनको पूरी के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो तैयार है recipe. तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।